नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज लीडर्स और में हूँ आपके साथ जफर अश्रफी अंजड के समीब छोटा बड़दा नर्मदा नदी में रविवार डुबे युवक का तीन धित बार बिला शव पुलिस ने पोस्माटम करवा कर शव परीजनों को सोपा जात जारी रविवार दोपार दिलिप गाउं के ही सुरेश शिवा और शिवा की पतनी ममता के साथ नदी पर पहुँचा था तब नर्मदा किनारे कोली मोले की और नदी के बैक वाटर के पानी में लगबग 20-25 फीट गहराई में शिवा की नाओ दिखाई देने पर शिवा सुरेश और इनके पीशे दिलिप भी नाओ पकड़ने पानी में कुदा था तीनों ने नाओ को बाहर निकालने का असफल प्यास किया नाओ निकलने पर तीनों वापस किनारे पर लोटने लगे तब दिलिप बीच में पानी में रुख गया था जिसके बाद दिलत वापस नहीं लोटा और आज अंजड के समीब छोटा वरदा नर्मदा नदी में रविवाद डुबे युवक का तीन दिन बाद मिला शव पुलिस ने पोस्माटम करवा कर शव परिजनों को सोबा अंजड से सतीच परिहार की रि